Hello friends, welcome to T10 study. स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। आज के क्लास में हम लोग जनरली डिस्कस करेंगे कि मनुष्य में जो नियंत्रण और समन्वय होता है वो कैसे होता है। देखिए, इससे पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था पादप में किस तरीके से नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है, ठीक है। उसमें मैंने पादप हार्मोन से रिलेटेड या फिर उससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें थी वो सारा चीज़ हम लोगों ने कंप्लीट कर रखा है। आपने यदि उस वीडियो को नहीं देखा है तो देख लीजिए, इम्पोर्टेंट है, उससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए, आपने यदि पिछला क्लास देखा होगा तो मैंने उस क्लास में बताया था कि नियंत्रण और समन्वय जो होता है उसके लिए दो चीज़ जिम्मेदार होता है। एक तो आपका होता है तंत्रिका कोशिका, ठीक है, तंत्रिका कोशिका, और दूसरा क्या होता है रसायन, जिसको हम लोग हार्मोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये दो चीज़ ऐसे हैं जो हमारे शरीर में जितने भी नियंत्रण और समन्वय होता है, ठीक है, उन सभी के लिए जिम्मेदार है। तो पादप के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके थे। हम लोग आज बात करेंगे मनुष्य यानी कि जंतु में किस तरीके से होता है। अब देखिए, मनुष्य में तंत्रिका तंत्र भी पाया जाता है या कह लें तंत्रिका कोशिका भी पाया जाता है, इसीलिए इसमें तंत्रिकीय नियंत्रण और समन्वय भी पाया जाता है, ठीक है। इसमें रसायन भी पाया जाता है, इसलिए इसमें रासायनिक नियंत्रण और समन्वय भी पाया जाता है। तो एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे कि जंतु में किस प्रकार का नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है, तो याद रखिएगा जंतुओं में या तो तंत्रिकीय नियंत्रण समन्वय और रासायनिक नियंत्रण एवं समन्वय दोनों होंगे। लेकिन पादप की जब बात करेगा तो पादप में सिर्फ और सिर्फ रासायनिक नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें तंत्रिका कोशिका नहीं होता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, याद रखिएगा। अब देखिए, अब आगे जो बात कर लेते हैं तंत्रिका कोशिका। अब हम लोग आते हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका तंत्रिका तंत्र, ठीक है। हमारे शरीर में जो तंत्रिका तंत्र है उसके बारे में, तंत्रिका तंत्र जो होता है जनरली तीन चीज़ों का सम्मिलित रूप है, ठीक है। कौन कौन सा? तो सबसे पहला तो आपका आएगा तंत्रिका कोशिका, जो इसका सबसे छोटा यूनिट है, ठीक है। तंत्रिका कोशिका इसका सबसे छोटा यूनिट है तंत्रिका तंत्र का, ओके। चलिए अब आगे हम बात कर लेते हैं, सबसे छोटा यूनिट कौन सा? तंत्रिका कोशिका। दूसरा आपका आता है मेरुरज्जु, ठीक है। एंड नंबर थर्ड क्या आता है? मस्तिष्क।
जनरली जो तंत्रिका कोश तंत्रिका तंत्र का जो आ, पार्ट कह लें, ठीक है, वो कौन कौन से हैं? तंत्रिका कोशिका, मेरुरज्जु और मस्तिष्क। यानी इन्हीं तीनों के मिलने से तंत्रिका तंत्र बनता है, या इन्हीं तीनों के सम्मिलित रूप को हम लोग क्या कहते हैं? तंत्रिका तंत्र कहते हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, इसमें क्या होता है, तंत्रिका कोशिका जो होता है ये हमारे शरीर के सभी पार्ट में होता है। हम बात कर लें सबसे पहला तंत्रिका कोशिका का। आज के क्लास में हम लोग सिर्फ तंत्रिका कोशिका ही डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्योंकि आ, सभी चीज़ों को पढ़ना है तो डिटेल में पढ़ना पड़ेगा ना, अच्छे से पढ़ेंगे तब तो सारा चीज़ समझ में आएगा। तो हम आज के क्लास में तंत्रिका कोशिका के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, बाकी जो बचते हैं अगले क्लास में डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले अगर हम तंत्रिका कोशिका की बात कर लें तो यह सबसे छोटी इकाई है किसका? तंत्रिका तंत्र का, ठीक है। तंत्रिका तंत्र की छोटी इकाई कौन सी हो गई आपका? तंत्रिका कोशिका, ठीक है। और ये जो तंत्रिका कोशिका है हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका, याद रखिएगा, तंत्रिका तंत्र की सबसे छोटी इकाई तंत्रिका कोशिका, लेकिन ये जो तंत्रिका कोशिका है हमारे शरीर का सबसे लंबा भाग है। देखिए यहाँ पर बहुत सारा कन्फ्यूज़न क्या आता है, एक तो लंबा में आता है और एक सबसे बड़ा वाले टर्म में कन्फ्यूज़न आता है। तो सबसे लंबा पार्ट की बात कर लें तो आपका जो सबसे लंबा पार्ट होता है वो आपका आता है नर्व सेल, तंत्रिका कोशिका, ठीक है। लेकिन जब बात करेगा आपका कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन है, तो जब बड़ी कोशिका की बात आएगी तो ये हो जाएगा आपका अंडाशय की कोशिका, ठीक है। तो ये कन्फ्यूज़न करने वाले क्वेश्चन होते हैं, ये अक्सर एग्जामिनेशन में इस टाइप के क्वेश्चन मिल जाया करते हैं आपको कन्फ्यूज़ करने के लिए। तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। अगर आपसे पूछ ले मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन है, लंबी जब कहेगा तब हम जवाब देंगे तंत्रिका कोशिका, और यदि सबसे बड़ा बात करेगा तब क्या हो जाएगा? अंडाशय की कोशिका। और अंडाशय किस में पाया जाता है? तो अंडाशय जो है यह फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ये आप लोग इससे भली भांति परिचित होंगे। अंडाशय क्या है? फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ठीक है। तो दोनों पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग तंत्रिका कोशिका के स्ट्रक्चर की बात कर लें, ठीक है। तो हम आपके सामने ये स्ट्रक्चर लेके आ रहे हैं। चलिए देखिएगा, तंत्रिका कोशिका में क्या होता है, एक तारे के जैसी संरचना होती है। अगर हम तारा के जैसा स्ट्रक्चर कुछ बनाएं तो कुछ इस टाइप का हमको स्ट्रक्चर नज़र आएगा, ठीक है। और इसी में, इसी तंत्रिका कोशिका में एक जो नली होती है वह काफ़ी लंबी होती है। हम सबका नामकरण भी बताएंगे कि सबका नामकरण कैसे किया जाता है। फिलहाल हम अभी स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ओके। देखिए ये हमारे शरीर का एक तंत्रिका कोशिका है, इसके जैसे हमारे शरीर में बहुत सारी कोशिकाएं हैं।
ठीक है, और तंत्रिका कोशिका का मेन वर्क क्या होता है? इसका मेन वर्क होता है हमारे शरीर में जितने भी सूचनाएं आती है उन सभी का मस्तिष्क तक ले जाना और मस्तिष्क से जो ग्राही अंग होते हैं वहाँ तक पहुँचाना। ठीक है, तो ये हो गया तंत्रिका कोशिका का एक स्ट्रक्चर। अगर हम बात कर ले तंत्रिका कोशिका में स्ट्रक्चर की, तो तंत्रिका कोशिका में ये आपका एक तारे के जैसा संरचना है। इस संरचना को किस नाम से जानते हैं? तो इस संरचना को बोलते हैं साइटॉन। नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाएंगे कि तंत्रिका कोशिका में तारे के जैसी जो संरचना होती है उसे क्या कहते हैं? साइटॉन कहते हैं। अब देखिए, ये जो साइटॉन है, इसी साइटॉन में ये बहुत सारे प्रवर्ध निकले होते हैं। ठीक है, साइटॉन से क्या होते हैं? बहुत सारे प्रवर्ध निकले होते हैं। इस प्रवर्ध को क्या बोलते हैं? तो इस प्रवर्ध को अगर हम एक की बात करें, एक की बात कर लें तो इसको बोलेंगे डेंड्रन। क्या बोलेंगे? डेंड्रन। लेकिन यहाँ पर अगर इस सभी सम्मिलित, सभी को अगर सम्मिलित कर लें तब ये सब क्या कहलाएगा? डेंड्राइट्स कहलाएगा। क्या कहलाएगा? डेंड्राइट्स कहलाएगा। ओके, अब देखिए इन्हीं डेंड्राइट्सों में अगर हम इसी डेंड्राइट्स में बात करें तो यहाँ पर भी डेंड्राइट्स होता है, लेकिन इन सभी डेंड्राइट्स की अपेक्षा ये जो है ये काफ़ी लंबा हो गया। अब चूंकि ये ज़्यादा लंबा मोटा तगड़ा हो गया, तो आपने अक्सर देखा होगा अगर किसी कोई अगर ज़्यादा लंबा मोटा तगड़ा होता है तो थोड़ा सा एक्शन दिखाना स्टार्ट करता है ना। तो इसी के लिए हम इसका इस तरीके से भी नाम याद रख सकते हैं कि ये जो डेंड्राइट्स था, इन्हीं डेंड्राइट्स में एक डेंड्राइट्स काफ़ी लंबा हो गया, मोटा हो गया, इसीलिए इसका नामकरण क्या कर दिया गया? एक्सॉन। इस तरीके से याद रख सकते हैं। ठीक है, क्या नाम याद याद रखेंगे? एक्सॉन। ठीक है, अब ये आगे चल कर के क्या होता है कि अनेक शाखाओं में विभाजित होता है और दूसरे नर्व सेल से क्या होता है, दूसरा तंत्रिका कोशिका से कनेक्ट होता है। मान लीजिए कि यहाँ पर कोई तंत्रिका कोशिका कुछ इस तरीके से अगर होता, ठीक है, कुछ इस तरीके से होता, ठीक है, तो क्या होता है, इसका जो ये डेंड्राइट्स है इसके साथ इस तरीके से कनेक्ट हो जाता। तो बात आई समझ में? हम लोग क्या बता रहे थे अभी कि एक तंत्रिका कोशिका जो होती है उसमें एक तारे के जैसी संरचना होती है, उस संरचना को क्या बोलते हैं? साइटॉन बोलते हैं। इस साइटॉन से अनेक प्रवर्ध निकले होते हैं जिन्हें डेंड्राइट्स के नाम से जानते हैं। इन्हीं डेंड्राइट्स में एक काफ़ी लंबा होता है जिसे एक्सॉन कहते हैं। ठीक है, अब तंत्रिका कोशिका के मध्य भाग में एक गोल गाढ़ा संरचना आपको नजर आ रहा होगा, इसे हम किस नाम से जानते हैं? इसे बोलते हैं केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस। तो ये तो बात हो गई तंत्रिका कोशिका के स्ट्रक्चर का, ठीक है, कि संरचना कैसा होता है। तो संरचना पूछेगा, पिक भी कभी कभार एग्जाम में पूछ लेता है आपका, अगर बोर्ड का एग्जाम रहता है तो उसमें पिक भी कभी कभार पूछ लेता है कि तंत्रिका कोशिका का चित्र बनाए, ठीक है, ना, नामांकित चित्र बनाए। तो इस तरीके से आप इसका पिक बना सकते हैं। नामकरण भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसमें कुछ और स्ट्रक्चर होते हैं, माइलिन सीथ वगैरह होते हैं, ठीक है, तो हम उसको भी यहाँ पर दिखा देते हैं।
चलिए अब देखिए तंत्रिका कोशिका जो है वो काम कैसे करता है। तो देखिए हमारे शरीर के सभी पार्ट में तंत्रिका कोशिका है, सभी भाग में तंत्रिका कोशिका है। अब मान लीजिए कि किसी भी प्रकार का स्पर्श हुआ, किसी प्रकार की संवेदना हमारे शरीर में आई, जैसे सपोज कीजिए हम खड़े हैं, ठीक है, पीछे से आकर के कोई टच किया, तो हमें कैसे पता चला कि पीछे से कोई टच किया, कैसे पता चलता है? तो ये जो तंत्रिका कोशिका है ये क्या करता है, अगर कोई बंदा टच कर रहा है तो उसके स्पर्श को क्या कर लेता है, ये जो तंत्रिका कोशिका का डेंड्राइट्स जो है, डेंड्रन जो है, उस अनुक्रिया को क्या कर लेता है, एक्सेप्ट करता है, ठीक है। यानी कह लें कि बाहरी संवेदनाओं को ग्रहण कौन करता है, डेंड्राइट्स ग्रहण करेगा, ठीक है। अब डेंड्राइट्स जो है, डेंड्राइट्स जैसे ही ग्रहण करेगा तो संवेदना कहाँ आएगा, डेंड्राइट्स संवेदना को देगा एक्सोन में। जैसे ही ये एक्सोन में आएगा तो ये जो सूचना है ये, ये किस में बदल जाएगा, विद्युत आवेग में बदल जाएगा। किस में बदल जाएगा, विद्युत आवेग में। अब चूंकि जब यह विद्युत आवेग में बदल गया तो यह फास्ट वर्क करेगा, ठीक है। तो यहाँ से डेंड्राइट्स क्या किया, बाहरी संवेदनाओं को ग्रहण किया, दिया साइटोन को। साइटोन में ये जो आवेग था, यह जो सूचना था, यह किसमें बदल गया, विद्युत आवेग में। और फिर ये आगे एक्सोन में आया और एक्सोन से होते हुए यहाँ पर सूत्र युग्मन गांठ के द्वारा दूसरे तंत्रिका कोशिका के डेंड्राइट से कनेक्ट हुआ। फिर ये आगे इसी तरीके से देगा और इसी तरीके से क्या होगा, ये आगे दूसरे तंत्रिका कोशिका को देगा और एटलीस्ट ये सूचना कहाँ तक पहुँच जाएगा, मस्तिष्क तक पहुँचेगा। मस्तिष्क तक किसके सहायता से, तो तंत्रिका कोशिका मेरुरज्जु होते हुए मस्तिष्क तक जाएगा। अब मस्तिष्क उस चीज़ पर सोचेगा कि हाँ ये जो सूचना आया है इसका क्या आउटपुट दिया जाए। तो जैसा ही मस्तिष्क आदेश देगा, फिर से वहाँ से जो सूचना होगा डेंड्राइट्स लेगा और फिर आगे की ओर जहाँ पर भी देना है, जैसे मान लीजिए पीछे से कोई टच किया हमको, सपोज कीजिए, तो टच किया तो हमको पीछे घूम के देखना होगा, है कि नहीं। तो जो टच किया तो डेंड्राइट्स सूचना लिया और इसको भेजा मस्तिष्क तक। मस्तिष्क इस पर सोचेगा कि हाँ पीछे से कोई टच किया है, क्या करना चाहिए। तो आदेश दिया अगर पीछे की ओर घूमना, तो क्या होगा, हमारा गर्दन के ऊपर वाला जो पार्ट होता है पीछे घूम करके ऐसे देखेगा। तो सूचना किसको दिया, गर्दन के ऊपर वाले पार्ट को सूचना दिया गया मस्तिष्क के द्वारा। तो ये जो सूचना लाएगा फिर से कौन लाएगा, तंत्रिका कोशिका ही लाएगा। और जहाँ पर लाएगा यानी कि जिस रिसेप्टर अंग तक लाएगा, ठीक है, प्रेरक अंग तक लाएगा, वह प्रेरक अंग क्या करेगा, आगे की ओर कार्य करेगा, ठीक है। तो पीछे की ओर मूव करके देखते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो है तंत्रिका कोशिका काम करता है। चलिए एक बार हम लोग रो वे में फिर से रिकॉल कर लेते हैं।
तंत्रिका कोशिका क्या है? तंत्रिका कोशिका हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। तंत्रिका कोशिका तंत्रिका तंत्र का सबसे छोटा इकाई, लेकिन हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका, ठीक है। और जब बड़ा कहेगा तो अंडाशय याद रखेंगे। अब तंत्रिका कोशिका का काम क्या है? तंत्रिका कोशिका हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के सूचनाओं को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक ले जाता है। तंत्रिका कोशिका की संरचना की बात कर लें तो तंत्रिका कोशिका में एक तारे के जैसी संरचना होती है जिसे क्या कहते हैं? साइटोन कहते हैं। साइटोन में अनेक प्रवर्ध निकले होते हैं और इन प्रबंधों प्रवर्धों को क्या कहते हैं? डेंड्राइट्स कहते हैं। इन्हीं डेंड्राइट्स में एक काफ़ी लंबा होता है जिसे हम एक्सॉन कहते हैं, जो आगे की ओर विभाजित होकर के दूसरे तंत्रिका कोशिका के डेंड्राइट से जुड़ करके सूत्र युग्मन गांठ बनाता है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सूत्र युग्मन गांठ, सूत्र युग्मन गांठ बोलते हैं, ठीक है। सूत्र युग्मन गांठ बनाता है। अब कार्य की बात कर लें, कार्य कैसे करेगा? तो बाहरी सूचनाओं को डेंड्राइट्स ग्रहण करेगा, किसको देगा? साइटोन को। साइटोन में यह सूचना विद्युत आवेग में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर यह आएगा एक्सॉन, एक्सॉन से होते हुए सूत्र युग्मन गांठ से दूसरे तंत्रिका कोशिका तक, फिर यह तीसरे तंत्रिका कोशिका और इस तरीके से मस्तिष्क तक जाएगा, मस्तिष्क अनुक्रिया करेगा और प्रेरक अंग तक फिर से उस सूचना को पहुंचा देगा और फिर उस पर हमारा शरीर काम करेगा। तो ये सारा टोटल वर्क होता है। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब दो तंत्रिका, जैसे एक तंत्रिका ये, एक तंत्रिका ये, दो तंत्रिका के मध्य जो खाली स्थान बचता है, ठीक है, ये जो गैप बच रहा है, इसे क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं सीनेप्स। क्या बोलते हैं? सीनेप्स बोलते हैं या फिर सिनेप्टिक दरार कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि नर्व सेल के बारे में आप लोगों को टोटल चीज़ कंप्लीट हो गया होगा, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और यदि फर्स्ट टाइम है चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।